हेलो भाई, नमस्कार। Welcome you all on SD Campus. सभी का बहुत बहुत स्वागत है SD Campus के इस प्लेटफॉर्म पर। एस टी ई टी के रिगार्डिंग ये वीडियो आप सबके लिए है। haryana TET का जो फॉर्म कब आएगा कब नहीं आएगा, इसको लेकर काफ़ी असमंजस की स्थिति बनी हुई है। आप सभी इस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा भ्रमित हो कि एग्ज़ाम डेट तो अनाउंस कर दी गई है, जो कि रखी गई है सात और आठ दिसंबर की 2024 के लिए, लेकिन अभी तक एग्ज़ाम फॉर्म के बारे में कोई बात नहीं पता लग पा रही है कि फॉर्म कब तक आएंगे और फॉर्म कब आएंगे, फिर एडमिट कार्ड कब आएगा, और फिर डेट तो हालांकि एग्ज़ाम डेट पहले आ चुकी है, अब तो इलेक्शन भी हो चुका है हरियाणा में, तो काफ़ी साथी इस चीज़ को लेकर परेशान है। उन्हें ऐसा लग रहा है कि हो सकता है एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएगा। तो इस छोटी सी वीडियो में हम इसी पर चर्चा करेंगे, क्या एग्ज़ाम आपका सच में कैंसिल हो जाएगा या हमें बहुत जल्दी ही, या फिर कब तक हमें ये फॉर्म दिखाई दे के दिखाई देंगे एस टी ई टी के लिए। पहले मैं आपको बता दूं कि एस टी ई टी की अगर हम बात करें तो एस टी ई टी पहले सात साल के लिए वैलिड हुआ करता था, लेकिन अब आपको बार बार एस टी ई टी का फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि एस टी ई टी अब हो गया आपके लिए लाइफ टाइम, जीवन भर के लिए वैलिड होगा अगर आप एक बार क्वालिफाई कर लेते हो, लाइक सी टेट। ठीक है, तो सात साल वाला कॉन्सेप्ट भाई यहाँ पे खत्म होता है। अब रही बात एस टी ई टी 2024 की, तो इसका जो एग्जाम डेट यानी परीक्षा तिथि जो रखी गई है वो रखी गई है साथियों आपकी सात और आठ दिसंबर के, लेकिन फॉर्म अब तक नहीं आए हैं और जब तक फॉर्म नहीं आएंगे तब तक एग्जाम कैसे होगा। और अभी अक्टूबर आपका चलने लगा है, आज आठ नौ अक्टूबर हो चुका है, इसके बाद फिर नवंबर का महीना बीच में बचा हुआ है और दिसंबर के स्टार्टिंग में आपको एग्जाम की डेट दी गई है। तो क्या ये कैंसिल होगा या फिर फॉर्म हमें देखने को मिलेंगे? तो इसे बताने से पहले मैं थोड़ा एक परिदृश्य दिखाना चाहता हूँ 2023 का। एस टी ई टी 2023 की अगर हम बात करें तो एस टी ई टी 2023 का जो एग्जाम साथियों हुआ था वो दो और तीन दिसंबर को हुआ था। ठीक है, लेकिन वहां भी कुछ ऐसा नहीं था कि एग्जाम से पहले छः महीने पहले या सात महीने पहले फॉर्म मिले थे। पैटर्न ये रहता है एस टी ई टी का। 2023 का पैटर्न क्या रहा था? 2023 का पैटर्न ये था कि फॉर्म निकाले गए थे 2023 में 30 अक्टूबर को, और अभी अभी क्या चल रहा है, 9 अक्टूबर चल रहा है। तो 2023 में 30 अक्टूबर को फॉर्म आए थे, लास्ट डेट रखी गई थी 10 नवंबर के। ठीक है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं, 10 दिन का टाइम दिया गया था फॉर्म भरने के लिए, और फिर उसके बाद 20 दिन का गैप लेते हुए दो और तीन दिसंबर को आपका एग्जाम ले लिया गया था। तो उम्मीद वही है कि जो पैटर्न 2023 में फॉलो किया गया था, जो पैटर्न 2023 में जिस पैटर्न पर एस टी ई टी चला था, उसी पैटर्न पर 2024 में भी यही चीज़ें लागू होंगी, इम्प्लीमेंट होंगी। और 2024 में हमें जो फॉर्म है इसके एस टी ई टी के जो फॉर्म है तो वो हमें इस अक्टूबर के लास्ट तक या फिर अक्टूबर नवंबर के फर्स्ट वीक में भी देखने को मिल जाए तो भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। नवंबर का फर्स्ट वीक में क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि एग्जाम पहले हुआ था दो और तीन दिसंबर को, इस जो एग्जाम ये चौबीस वाला जो एग्जाम होना है वो होना है सात और आठ दिसंबर में। ठीक है, तो दो चार दिन इधर उधर चल जाता है, कोई बड़ी बात नहीं होती है।
हो सकता है कि आपका 30 अक्टूबर तक फॉर्म आ जाए और 14, 15 या 10 नवंबर तक लास्ट डेट रखी जाए फॉर्म भरने की, और फिर आपका 7 और 8 दिसंबर में आपका एग्जाम हो जाए। कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो जो साथी इस चीज़ को लेकर परेशान है कि क्या ये एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएगा, क्या डेट फिर से आएगी, क्योंकि फॉर्म अब तक नहीं आए, तो मैं उन सबको बता देता हूँ ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। संभावना इस चीज़ की बहुत ज़्यादा कम है, बहुत कम है संभावना कि एग्ज़ाम कैंसिल होगा। आपका एग्ज़ाम समय पर होगा और फॉर्म आपको जल्दी ही जल्दी क्या इस अक्टूबर के लास्ट तक आपको देखने को मिल जाएंगे या फिर नवंबर के स्टार्टिंग में भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। डिमोटिवेट मत होइएगा। पैटर्न जो है एग्जाम का वो वही पुराना है, सीडीपी 30 नंबर का आता है। मैं जल्दी ही यूट्यूब पर सीडीपी शुरू करने वाला हूं आप सबके लिए एसटीईटी के लिए, ठीक है। डिमोटिवेट होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। फॉर्म आएंगे, आएंगे और आएंगे, करण अर्जुन की तरह, ठीक है। और एग्जाम आपका 7 और 8 दिसंबर में होगा, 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 90% होगा। 10% में तो भाई इधर उधर की बातें कुछ बोल नहीं सकते, सरकारी कामकाज होता है, ठीक। इसी के साथ इस वीडियो को मैं समाप्त करूंगा। कोई सुझाव है कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बना रहा हूं, बस इन्फॉर्मेशन देने के लिए, और आप डिमोटिवेट ना हो इसीलिए आपको आश्वस्त करने के लिए वीडियो मैंने बनाई है। लाइक शेयर अवश्य कीजिएगा। जुड़े रहिए SD Campus के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद एंड थैंक यू।